जय श्री कृष्ण। मैं राकेश shivani astro channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज लेकर हम मैं यहाँ पर आया हूँ, दुर्गा सप्तशती, माँ दुर्गा का पाठ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है और नवरात्रों में तो खास तौर से ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसकी कुछ महत्ता बताने के लिए आपको यहाँ उपस्थित हुआ हूँ। तो समय वेस्ट ना करते हुए मैं इसके बारे में आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से किन किन चीजों का फायदा होता है। देखिए, दुर्गा सप्तशती के 700 श्लोक है इसके अंदर। इसमें देवी चरित्र का वर्णन है। कुल 13 अध्याय है। हर अध्याय का अपना एक अलग महत्व होता है। अगर आप प्रथम अध्याय ऐसा करते हैं तो इसके पाठ से सभी प्रकार की चिंता दूर होती है एवं शक्तिशाली से शक्तिशाली शत्रु का भय भी दूर होता है, शत्रुओं का नाश होता है। अगर इसका द्वितीय अध्याय आप करते हैं तो इसके पाठ से बलवान शत्रु द्वारा घर एवं भूमि पर अधिकार करने एवं किसी प्रकार के वाद विवाद आदि में विजय प्राप्त होती है। कोई आपकी जमीन पे कब्जा कर लेता है, कुछ वाद विवाद होता है आपका, तो उसका द्वितीय अध्याय करने से इन सब में आपको विजय प्राप्त होती है। तृतीय अध्याय के पाठ से युद्ध एवं मुकदमे में विजय, शत्रुओं से छुटकारा मिलता है। आपका कोई मुकदमा चल रहा है, परेशानी चल रही है, तो तीसरे अध्याय का पाठ करें, उससे आपको विजय प्राप्त होगी। चौथा अध्याय के पाठ करने से धन, सुंदर जीवन साथी, मां की शक्ति और मां की भक्ति प्राप्त होती है। पंचम अध्याय का पाठ करने से भक्ति मिलती है, बुरे स्वप्न, भय, प्रेत बाधाओं का निराकरण होता है। छठे अध्याय का अध्ययन करने से समस्त बाधाएं दूर होती है और समस्त वनवांछित फलों की प्राप्ति। सातवां अध्याय, इस अध्याय के पाठ करने से हृदय की समस्त कामना अथवा किसी विशेष गुप्त कामना की पूर्ति होती है। कोई भी विशेष कामना आती है उसकी पूर्ति होती है। आठवां अध्याय, इसका पाठ करने से धन का लाभ होता है और आपका वशीकरण प्रबल होता है। आप किसी पे भी बहुत जल्दी किसी को भी अपने वश में कर सकते हो। नवा अध्याय का पाठ करने से खोए हुए की तलाश में सफलता मिलती है, संपत्ति एवं धन का लाभ भी प्राप्त होता है। दसवें अध्याय का अगर आप पाठ करते हैं, इस पाठ से शक्ति और संतान का सुख प्राप्त होता है। ग्यारहवां अध्याय का पाठ अगर आप करें तो किसी प्रकार की चिंता अगर आपको है, मुक्ति मिलती है। व्यापार में असफलता है तो सफलता मिलती है और सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। बारहवें अध्याय के पाठ करने से रोगों से छुटकारा मिलता है, आपके अंदर से डर खत्म होता है और समाज में मान सम्मान मिलता है।
तेरहवां अध्याय जो कि इसका अंतिम अध्याय है, उसका पाठ करने से माता की भक्ति एवं सभी इच्छित वस्तुओं की प्राप्ति होती है। ये तो हम जानते ही हैं कि मनुष्य की इच्छाएं अनंत है और इन्हीं की पूर्ति के लिए दुर्गा सप्तशती से सुगम और कोई भी मार्ग नहीं है। इसलिए नवरात्र में विशेष रूप से दुर्गा सप्तशती के तेरह अध्यायों का पाठ करने का विधान है। आप भी कीजिए और देवी की भक्ति प्राप्त कीजिए। जय माँ दुर्गा, जय श्री कृष्ण।